नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल iconic India में। और दोस्तों आज की ये जो वीडियो है ये बड़ी खास और नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा दस रुपये के और सौ रुपये के ऐसे सिक्कों के बारे में जो कि बहुत कम यूट्यूब की किसी वीडियो में दिखाए गए हैं। ये सिक्के बड़े खास, वैल्यूएबल और दुर्लभ हैं। एक सीरियस कॉइन कलेक्टर के लिए, एक सीरियस न्यूमिस्मेटिक के लिए ये सिक्के अपने संग्रह में रखना बड़ी खास बात होती है, क्योंकि ये सिक्के बड़ी आसानी से नहीं मिलते हैं। इन सिक्कों के लिए भागदौड़ करनी पड़ती है, थोड़ा रिसर्च करना पड़ता है, स्टडी करनी पड़ती है, तब जाकर ये सिक्के कोई भी एक सीरियस कलेक्टर अपने कलेक्शन में ऐड कर पाता है। जानेंगे इन सिक्कों की करंट मार्केट वैल्यू और ये भी जानेंगे कि क्या फ्यूचर है इन सिक्कों का, अगर प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें क्या फ्यूचर में कहाँ तक इनकी कीमत जा सकती है। तो दोस्तों ये वीडियो को अभी लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मेरे चैनल पर ऐसे ही भारतीय सिक्कों की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहती है, जो कि कलेक्शन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं और जिनकी मार्केट वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होती है।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको सौ रुपये का एक ऐसा सिक्का दिखाने वाला हूँ जो कि बहुत कम देखने को मिलता है आज के समय में। वैसे मुझे आज की इस वीडियो में दस रुपये की भी जानकारी देनी थी कॉइन की, लेकिन अगली वीडियो जो आएगी, मतलब इस वीडियो को मैं दो पार्ट में शूट करूँगा, क्योंकि उस दस रुपये की भी जानकारी दूंगा, सौ रुपये की भी, तो वीडियो है ना मुझे ऐसा लगता है कि लंबी हो जाएगी काफ़ी। तो आज के इस वीडियो में उस रेयर सौ रुपये के सिक्के को कवर करूँगा, अगली वीडियो में उस दस रुपये के सिक्के की जानकारी आपको दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये सिक्का देखिए, ये है hundred race proof coin I Y C उन्नीस सौ इक्यासी, अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष, international year of the child. इसको निकाल लेते हैं और फिर इस सिक्के के बारे में आपको थोड़ा विस्तार से बताऊंगा और ये भी बताऊंगा क्या करंट टाइम में इसकी कीमत कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है। सिक्के की जानकारी से पहले इसका सर्टिफिकेट देख लेते हैं। तो ये कॉइन का सर्टिफिकेट है, ऊपर लिखा है international year of child 1981, proof hundred rupees silver coin. यहाँ पर मेटल की जानकारी दी गई है। कॉइन का डायामीटर 44 एम एम, कॉइन का वेट है उनतीस ग्राम, 29.1 है वैसे, वैसे उनतीस ग्राम वजन का ही सिक्का इसको बोलते हैं। इसमें चांदी की मात्रा देखें आप 92.5 Five zero percent. Copper की मात्रा देखें सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो इसमें नाइन्टी टू परसेंट सिल्वर चांदी का इस्तेमाल किया गया है इस सिक्के को बनाने के लिए। आपने ब्रिटिश इंडिया के सिक्के देखे होंगे, उसमें 91 परसेंट चांदी का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें 92 परसेंट चांदी का इस्तेमाल किया गया और इस कॉइन का ना जो वेट है वो 29 ग्राम है, उनतीस ग्राम वज़न का ये सिक्का है। ये मुंबई मिंट की तरफ से इशू किए गए उन्नीस सौ इक्यासी में। यहाँ देखेंगे ईयर के नीचे यहाँ बी बना हुआ है, तो बी से हमें ये पता चलता है कि ये मुंबई मिंट का प्रूफ कॉइन है। थोड़ी सी हवा लग गई है सिक्के पर हल्का सा, जिसकी वजह से यहाँ पर है ना हल्का सा कलरिंग थोड़ा चेंज हो गया है। तो इसी प्रकार सिक्कों में हो जाता है अगर आप उसको सुरक्षित तरीके से नहीं रखते हो। ऐसे स्लीव सिक्कों को सुरक्षित करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। आपने देखा होगा मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि जो प्रूफ यूएनसी सिक्के होते हैं तो उनको किस तरह से रखना चाहिए यूएनसी कंडीशन के सिक्कों को। सबसे पहले उसको एक छोटी स्लिप में डालें, फिर उसको कॉइन होल्डर में लग लगा दें स्लीव के साथ। कॉइन होल्डर को स्टेपलर से पिन कर दें चारों तरफ से। फिर अगर आप चाहें तो उसके बाद भी एक स्लीव में उसको रख सकते हैं, तो उस पर मॉइस्चर एयर आने का कोई चांस नहीं है, क्योंकि मैंने देखा है सर्दियों में नमी के कारण सिक्के काफ़ी बार मॉइस्चर खा जाते हैं। मेरी एक एल्बम ऐसी थी, उसमें कुछ यूएनसी सिक्के मैंने रखे हुए थे, तो सर्दी ज़्यादा बढ़ी तो उन सिक्कों पर मॉइस्चर आ गया था, तो उनका कलर चेंज हो गया था सिक्कों का। तो ये सिक्का बड़ा ख़ास है दोस्तों। आज के समय में सिक्का काफ़ी ज़्यादा दुर्लभ हो गया है, क्योंकि सिक्का देखने को नहीं मिलता है। इसमें एक अट्ठावन ग्राम वज़न का सिक्का आता है, जिसकी कीमत अभी एक लाख रुपए से ऊपर चल रही है। उसकी जानकारी भी मैंने आपको दी थी, उस वीडियो का लिंक भी दे दूंगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको भी देख लेना। वो अट्ठावन फिफ्टी एट ग्राम वज़न का सिक्का होता है और वो एक्सट्रीमली रेयर होता है, लेकिन ये सिक्का भी आज के टाइम में वेरी रेयर की कैटेगरी में आ गया है। इस सिक्के की जो कीमत चल रही है, इसकी पैकिंग देखें, ये है ना बहुत हार्ड प्लास्टिक है, एकदम कैसेट टाइप का है, है ये, और बड़ी हार्ड प्लास्टिक है ये। तो इसके अंदर ये कॉइन पूरा पैक किया गया है मिंट की तरफ से। तो इस तरह की पैकिंग आती थी। ये सिंगल कॉइन है अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष का, और ये सौ रुपये के सिक्के हैं। सभी जानते हैं आपके ऐसे सौ रुपये के सिक्के तो कभी जनरल सर्कुलेशन में नहीं आए हैं। ये संग्रहकर्ताओं के लिए, कलेक्टरों के लिए मिंट की तरफ से ऐसे सिक्के बनाए जाते हैं। वर्तमान समय में इसकी कीमत बीस से पच्चीस हज़ार रुपये तक जा चुकी है इसकी दुर्लभता के कारण। अगर हम बात करें पिछले डेढ़ दो साल की, तो आराम से ये मिल जाते थे पंद्रह हज़ार के आसपास, पंद्रह हज़ार, चौदह हज़ार, तेरह हज़ार, इस तरह की कीमत में मिल जाते थे। लेकिन अभी डिमांड ज़्यादा होने की वजह से इन सिक्कों का भी रेट बीस हज़ार से ऊपर चला गया है, मतलब बीस से पच्चीस हज़ार रुपये के बीच में इनका रेट चल रहा है फिलहाल। कीमत और ज़्यादा बढ़ेगी आगे, क्योंकि ये सिक्के जितने छप गए हैं उतने ही अवेलेबल है, आगे तो और रहेंगे नहीं। और वैसे भी ये तो लो मिंटेज के प्रूफ कॉइन्स है, चाहे वो अट्ठावन ग्राम वज़न का हो या ये उनतीस ग्राम वज़न का हो। और इस तरह की पैकिंग इनकी होती है, काफ़ी अच्छे खूबसूरत दिखते हैं ये सिक्के। ये देखें अलग-अलग वाद्य यंत्र जिनको बोलते हैं हम, ये सितार है, ढोलक है, वीणा है, है ना, ये, ये वीणा है, सितार बोलते हैं इसको, इसको ढोलक बोलते हैं। ये नृत्य करते हुए दिखाया गया है। तो ये बड़ा खूबसूरत डिज़ाइन का ये सिक्का है जो कि थीम पर बनाया गया था, अंतर्राष्ट्रीय बाल वर्ष के थीम पर उन्नीस सौ इक्यासी में यूज़ किया गया था। देखो अलग-अलग लिखा है, यहाँ उन्नीस बना है, यहाँ पर इक्यासी बना हुआ है, तो एक साथ नहीं लिखा है, उन्नीस सौ इक्यासी अलग-अलग लिखा होता है। इसमें डुप्लीकेट सिक्के भी बहुत ज़्यादा आते हैं। डुप्लीकेट सिक्कों से आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। मैंने आपको काफ़ी बार बताया है, जो रेयर महंगे सिक्के होते हैं उनको डुप्लीकेट सिक्के बाज़ार में काफ़ी ज़्यादा आ जाते हैं। तो कभी भी कोई भी सिक्का अगर आप अपने कलेक्शन के लिए ख़रीदें, किसी भरोसेमंद कॉइन डीलर से ही ख़रीदें, किसी ऑक्शन से ख़रीदें, एग्जीबिशन में किसी भरोसेमंद व्यक्ति से ख़रीदें। इन सिक्कों के डुप्लीकेट बहुत आते हैं, अट्ठावन ग्राम वाले सिक्के के भी और उनतीस ग्राम वाले सिक्के के भी, क्योंकि सिक्के महंगे बिकते हैं और डुप्लीकेट सिक्के होते हैं। आपका चांदी का सिक्का बोलकर, ओरिजिनल बोलकर बेच दिया जाता है, लेकिन उसमें ये भी पता नहीं होता है कि चांदी कितनी है, है भी या नहीं है, कॉपर निकल जैसे दिखते हैं वो। तो महंगा सिक्का कभी भी खरीदे, किसी भरोसेमंद व्यक्ति से ही खरीदे। इनके डुप्लीकेट सिक्के बाज़ार में काफ़ी ज़्यादा है। दोस्तों आज की ये जानकारी, ये वीडियो कैसी लगी, मेरे कलेक्शन का ये एक खास वेरी रेयर सिक्का देखकर आपको कैसा लगा, नीचे कमेंट करके बताना। सभी का कमेंट रीड करूंगा, रिप्लाई करूंगा। दोस्तों आज की इस वीडियो को मैं ही ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।